जी अडाम बलबल की नाम परम सतकार योग सत्संगी जन्नों फत्य परवान करो आही गुरुजी का खलसा वाही गुरुजी की फत्य है गुरुनानक साहिब दी जब बानी जेशदे विच सोलवी पवड़ी ते चार पवड़ियां ऐस्यां हन जेना विच एक पंक्ती नो वार वार रपीड कीता है ते ओ पंक्ती है कुदरत कवण कहां विचार ते इस विच गुरुनानक पाथ्ष्याजी कहन दे हन हे प्रभू मेरे विच इतनी ताकत कित्थे है कुदरत दा भाव है इतनी ताकत मेरे कुड इतनी ताकत कित्थों कि मैं तेरे गुणानों बयां कर सका तेरी कुदरत दी मैं विचार कर सका मेरे कुड इतनी ताकत कित्थे है कुदरत कमन कहां विचार वारियान जावां एक बार मैं एक दफ़ा भी आपजी दे उत्ते बलिहार जान जोगा नहीं हैं एक दफ़ा भी फिर आपजी पहला केंदेयन खुदरत कवन कहां वीचार मेरे कुड़ ताकत नहीं के मैं विचार कराँ पर फिर वी साहिब जी इस पावड़ी दे विचे उन्ना संत पुर्शांद गल करदेने जो कबूल हो गएने ते उन्ना दे पर थाए जगतन उस उबदेश करदेन पंच परवान पंच परदान पंचे पावें हैं दर गए है मा पंच तो मुराद है मुख्या आगू प्राचीन समेतां एक मर्यादा चल दी आ रही है के पंड़दे लोक कठे हों दे अन ते अपनी शक्ती अपनी ताकत किसे एक नूँ दे देन देने ते के देने तुम साड़ा आगू है तुम साड़ा मुख्या है ते ओ धारना अज तक भी चल दी आ रही है के अपनी पूरी दी पूरी शक्ती एक नूँ दे देना और करना के हर खेतर दे विच जो फैंसला आप जी ने करना है वो सनु कबूल है सनु मन्जूर है फिर भावे ओ सामाज का फैंसला होबे भावे राजनेत का फैंसला होबे ते उसे तरह धारम दी दुनिया दे विच पंच किसनों कहन देने के धारम दी दुनिया विच पंच ओए आगू ओए धन गुरु ग्रंच सहब जी दे पावन भोल हन के पंच सोई पंचां को मारे होण धरम दी दुनिया विच ओपंच है जिड़ा पंच विकारानों वश विच करलेंदा है ऐसे मनुख नों पंच किया है मैं एक अर्ज कराओं के मनुख दे शरीर विच पंच ग्यानेंद्रियां ते पंच करमेंद्रियां जिडियां पंज ग्यानेंद्रियां जिनना तो मनुखनों ग्यान होंदै ते पंज करमेंद्रियां जिनना दे नाड मनुख करम करदै जो ग्यानेंद्रियां हन जिनना दे विच अखां हन, कन्हन, जहबा है, नासिका है ते हतने सपर्श करके ग्यान मिल दै कल देने के जो ऐ पंज ज्यानेंद्रियाँ हन ते एज़ों देखनी हन ते काउन है एस श्रीर दे विचस जेड़ कंदा है कि मैंनों दिस अरे आए काउन है श्रीर विचस जेड़ कंदा है मैं कुछ सोन रहा है काउन है इस शरीर दे विच जिड़ा केंदा है मैंनू खुशबू आ रही है काउन है शरीर दे विच जिड़ा बोल रही है काउन है वो जो देखदा है उसनो केंदे ने वो है दिहान जदो से एकनदे नाजदे देखदेया ते ध्यान दे कोल संदेश पॉँचदा है केंदे ने ओढ़र देखदेया अर गहए ध्यान जाुच ourselves मुख मखिई होजआए ते मनुख फिर संत बन जानदा है मैं फिर अर्ज करां कि ए शरीर एक ऐसी नहर है ध्यान दी एक ऐसी नहर है जेकर ए नहर मरूथल विच जान दी होवे ता नहर दा पाणी सुक जान दा है जेकर एही नहर सागरवल जान दी होवे ता होर विशाल बन जान दी है होर विशाल जे कर मनुख दा ध्यान विकारमल चला गया ते मनुख दी उर्जा खतम होंदी है जे एही ध्यान रब वल चला जावे मनुख दी उर्जा होर वज दी है होन जिस दी उर्जा परमातमा वल चली जावे अझानी पुरश बन गया, अपांच बन गया, अमक्खी बन गया, अपांच गया. सत्गुरु जी उसीवल इशारा करके केंदे ने पांच परवान, पांच परदाँ, पांचें पावें, और गये मान। होन ऐसे मनुखनों, ऐसे पांचनों, ऐसे संतनों समाज कबूल कर लेंदा है क्योंकि ऐसा मनुख कदेवी के सेदा बुरा नहीं करदा हर वेले भला ही करदा है इस करके समाज उसनों कबूल कर लेंदा है ओ पंच परवान है समाज कबूल कर लेंदा है ते समाज कह देंदा है इस अड़ा परधान है इस अड़ा मुखी है ते एथों तक नहीं होर भी अगाँ चल के केंदेने पंचें पावें दरग है माहान जिड़ा संत जन है जिड़ा प्रभूद गीत गारी है उसनों एथे वी लोग कबूल कर देने ओ दरगा विच भी कबूल हो जान दे उसनों एथे वी सतकार है पर मात्मा दे दर्थे वी ओ परवावन हो जान दे कबूल हो जान दे ओ उत्थे वी मान दे प्राप्ति कर दे पंचें पावें दरगहे मान पंचें सोहें दर राजान प्राचीन समेतों एक बहुत ही सुन्दर मर्यादव चल दी आ रही है कि राज दरबार दे विच्च जड़े राजे उन दे सन वो संतां ते माँ पुरुशान वो केंदे सिन कि आप जीगी कोज समाल लए आके सठे दरबार दे विच बैठके सठे दरबार दी शोबावद आया करो केंदे सन के राज दरबार दे विच्च बी संत बैठदा है ते राज दरबार दे शोबावद दी है एथे मैं अर्ज कराँ डॉक्टर मुहमद इकबाल होया बड़े आलम फाजल सी आप जी कीकंदे ने एक दरवेश नो वेख के कीकंदे ने के कहां से सीखी एक बाल ये दरवेशी तुने के चर्चा शेहन शाहों में तेरी बेनियाजी की कित्थों से की है ऐसी दरवेशी के बादिशा लोक भी तेरी चर्चा कर देने उत्थे भी तो नुमान मिलदा है ऐसी दरवेशी कित्थों से की है कित्थों से की है मैं अर्ज़ करड़े आसी पंचें सो हैं डरज आजान ते ऐसे पंचाने की की यदा है कहाना लगे पंचा का गुर एक देयान जेना उसी पंच कहान है मुखी कहान बिइया संतजन कहान कहान उना धज़्या ध्यान केंदधरित हो गया है किस तरह के अंधरित हो या वो जितना देख़देने रबनु देख़देने जितना सुन देख़देन रबनु सुन देख़देन जितना बोल देने वो ज्यान बोल देने जितना भी बोल देने जितना सुन देने नाम सुन देने जितना देख़देने पंचां का गुरु एक धियान जिड़ सूरज है और सूरज दा धर्म की है तपना अग दा धर्म की है सेक देना पाणी दा धर्म की है शीतल दा निमान वल जाना धरती दा अपना धर्म है ते पशु जगत दा अपना धर्म है ते फिर मनुख दा धर्म की है कहने ने मनुख दा धर्म है ध्यान मनुख दा धर्म है प्रभूद नाल प्रीत जोड़ना ए ध्यान है जदों भी मनुख इस ध्यान तो चूक जानदा है फिर करना पहनदा है कि तों मनुख हैं तो बंदा हैं पर बंदे वरगे कम नहीं करदा मनुख नो किया जान दा है तो गुस्ता की माफ कदे कुत्ते नो नहीं किया जान दा कि तुम कुत्ता कुत्ते वरगा कम नहीं करदा पिया है कदे पशू नो नहीं किया कि तुम पशू वरगे कम नहीं करदा पिया मनुख नो करना पेंदा है कि तु हैं ता मनुख पर मनुख वर के कम नहीं करदा भी आए इस ता की कारण है क्योंकि ओ अपने धार्म तो डिग पे आए अपने मिशन तो डिग पे आए अपने ध्यान तो डिग पे आए और फिर ठीक अरथां विच शारिरिक ताउरते भहाँ में वो मनुख है पर धन गुरु अर्जन देव साहिब उनों फिर करना पिया करतूत पशू की मानस जात लोक पचारा करें दिने रात तो जिटा पंच है उसता ध्यान गुरुवल है निरंकारवल है पंचां का गुरु एक ध्यान फिर अगाँ चल के केंदेने जे को कहे करे वीचार जीडा भी कोई परमात्मा दी गल करदा हुए वीचार करदा हुए ता फिर उसनों एक निरना उदे सामने आउंदा है कि करते कह करने नहीं शमार जो करता है परमात्मा है परमात्मा ने जितना कुछ भी कीता है जितनी भी खेड़ खेड़ी है वो दा शुमार कोई नहीं है वो दा अंत कोई नहीं है वो बेशुमार है वो बेशुमार है परमात्मा भी बेशुमार भगत भी बेशुमार पंच भी बेशुमार अपने विशेनों थोड़ा जया फिर बदल देने की कन देने कि पुरातन समें तो एक धारना चल दे आ रही है की धारना कि जो धरती है ओ किसे बलत देशार है टिकी होई है बलत देशार है और जदों भी ओ बलत अपना स्विंग बदल दा है कन देने धारती ते फिर जल जला हुंदा है भुकम पाउंदेने ते धारना चल दे आ रही है ते गुरु बाबे नो इस ते बारे भी फिर कुछ करना पे या ते अब जी की कन देने धावल धरम दया का पूद संतोख थाप रखिया जिन सूद जिसनों तुसी कन दे हो धावल बलद और बलद बलद नहीं है और धरम है और नियम है जिस्ते सारे धरती टकी होई जिसनों तुसी बलद कन दे हो और बलद नहीं है और धरम कित्थों पैदा होया कन देने परमात्मा ने धया की ति परमात्मा दे जीवंदे विच्चु जदुँँए एक गोमल द युज़ केंदे ने ओदुदू फिर धरम यदा जनम हो या क्योंकि धरम धया धर धया ध पुतर है धाल धरम धया का पूत संतोख थाप रखिया जिन सूत हुण धारम दे मारग विच दो गलां समझने हैं बहुत जरूरी हैं धारम दे खेतर विच जड़ी प्रथम गल है ओ है दया ते दूजी गल है संतोख ए दो गलां ए दो में शबद गैरे तल ते समझना है जड़ो मनुख दे जीवन विच दया है ते दया तो सेवा दा जनम होंदा है और ऐसा मनुख संसार दे नाल जुड़दा है जी दया है, सेवा है, मनुक संसार दे नाल जुड़दा है और मनुक दे को जी संतोख है, ता फिर ओ, रब दे नाल जुड़दा है शुक्राना करदा है, धन्वाद करदा है मैं फिर अर्ज करां, संतोख मनुक नो रब दे नाल जुड़दा है ते दया मनुख नो संसार दे नाल जोड़ दी है जमें जमें मनुख दया करदा है जमें जमें मनुख सीवा करदा है तो संसार दे नाल प्रीत बन दी है और जमें जमें मनुख संतोख तारन करके सिमरन करदा है, शुकराना करदा है परमात्मा दे नालप्रीत बन दी है प्रभू दे नालप्रीत बन दी है हुण ए दोवें गल्ला संतोक ते दया दया दूजे ते करनी है संतोक अपने ते रखना है किस तरह के दूजे ते दया करनी है लोडवंद नो देखना दया करनी है किसे भी खेतर दे विचों जे पिछड़ गया दया करनी है और संतोख अपने ते करना है कि प्रभू ने मैंनों इतना बख्षिया मैं एदे काबिल नहीं सी पर अक्सर मनुख की करदा है दया अपने उते करदा है दूजे नू कहनदा है तो संतोखी बढ़न अपने ते दया करदा है कहनदा है मेरे कुल जितना भी है थोड़ा है ते दूजे नू कहनदा है तो संतोख तारण कर तेरे कुल ता बहुत कुछ है जदों की खेड ही विप्रीत हो गई संतोख अपने ते करना सी दया दूजे ते करनी सी पर दया अपने ते कर बैठा संतोख दूजे नों सिखा रहे है कहन देने नहीं इस तरह नहीं प्रभूदी जडी खेड़ है दावल धरम दया का पूत संतोख थाप रखिया जिन सूत कहन देने पर मातमा ने एक ऐसी खेड़ खेड़ी है कि सारी कुदरत नों एक धागे विच परोया हुया है संतोख दे धागे विच होन संतोख दा धागा किस्तरा जे असी देखिये कुते नों ते कुत अपने जीवन दे विच पूरन तार ते संतोख ही बनके वेठा है जे सुवर नू वेखिये अपने जीवन दे विच संतुष्ट है जे पशु नू वेखिये पशु अपने जीवन दे विच संतुष्ट है जे मनुख नू वेखिये मनुख अपने जीवन विच संतुष्ट है पर मातमा ने ऐसी खेड़ गेड़ी है केंदे ने जे कर सुवर्न केया जावे त्यों कृता बढां दिता जावे, केंदे ने उ कहाएगा नए मैं वही थीक हूं, मैं वही थीक हूं प्रभू ने हर एकनू संतोख दे विच रखिया है, हर एकनू जे शेर दी खुराक मास है ते वो गाव नहीं खाएगा जे गाव दी खुराक गाव है ते वो मास नहीं खाएगी परमात्मा ने एक धागी विच प्रोया है एथे मैं एक छोटी जी अर्द करांगा एक गाथा है मिथियास कहने के भगत प्रेलाद नो एलाम होया कि तेरी बंदगी काबल कबूल है आर दरते तेरी परवानगी है, तू परवान होगी है तो प्रेलाद कहनदा है प्रमात्मा नो जे इतनी रहमत कीती है ता एक रहमत होर भी कर दे होर भी केडी रिमत कहनदा है मेरी चाहत है मैं जिस इलाके विच वस्दा ओ सारे दे सारे अमरा पुरी दे विच आओं सारे दे सारे कहनदे ने परमातमा कहनदा है तो जरह पुछतां ले के ए लोग अमरा पुरी दे विच आना विच आओं देने के नहीं पुछ के तदेख। वो पुछदा है कि इसनों पुछदा है सबतों पहला देखदा है कि एक सुवर जो विश्टा देविच लेटे आँओ आँए विश्टा खा रहे है कंदे ने प्रईलाद उसनों पुछदा है कि हौन तैनू इस गंदगी देविच बैठन दी लोड नहीं पवेगी क्योंकि हुन तैनुवी मेरी नाल चलना है सुरग देविच तो कंदे ने सुवर पुछ बैठा के सुरग देविच ता मैं चलाँगा पर पहला मैंनो ए दस उत्विष्टा भी है के नहीं है क्योंकि ओ अपड़ी खुराँग देविच मस्गूल है मस्त है तो मैं अर्ज करणेया सी संतोख थाप रखिया जनसूत जे को बूझ है हो वै सचियार जिड़ा मनुख इस गल नो बुझ लेगा कि जो धर्ती है ओ धर्म दे सारी टिकी होई है ऐसा मनुख सचियार बन जावीगा जिड़ा इस गल नो समझ लेगा बुझ लेगा केड़ी गल के धावले ऊपर केता भार धावले ऊपर केता भार के चो बलद है बलद दे शिर्ते धर्ती दा बोझ है ते फिर ओ बलद जिड़ा है वो किस्ते सारे खड़ा हुए है वो फिर गेंदा है वो बलद नहीं है वो धरम है धरम दे सारे धरती टिकी होई है ते फिर अप जी अगांचल के केंदे ने कि धरती होर परए होर होर तिस्ते भार तले कौन जोर गुरु नानक साहिब देजड़े, जवाब ने, केंड़े ने, एक दार्शनिक करनदा है, कि गुरु नानक साहिब देकोड़् सवाल एक वी नई है, एक वी नहीए, ति जगट गुर्बाबा, गुरु नानक साहिब देकोड़् जवाबां दी पंड़ बननी होई है, जिड़ा भी कोई पुछदा है जबाब उसे विले देने उसे विले और जबाब भी ऐसा कि जो सवाल पुछदा प्या है के अन्दे ने उसनों कोई बोलन वास्ती कोई जगा नहीं बच दी कि मैं हुण की बोला मैं की पुछा सत्गुरु जी कंदे ने असी मन लेंदे यां के धर्ती किसे बलद दे सारे टे किये मन लेंदे यां ओ बलद किते खड़ा है फिर उसनों किस्ता सारा है फिर धर्ती को होर होनी चाहिए जिस्ते बलद खड़ा है फिर ओ धर्ती किस्ते सारे होवेगी क्योंकि धर्ती एक नहीं ह अनिका धर्तिया ने धर्तिय ओर परे ओर ओर तृस्ते बार तले कव्ण जोर क्योंकि एक धर्ति तो ऐसी होगी जो बगएर किसे सारे दे ओवेगी फिर उसनो रोकण वड़ा कौन है उसनों रोकन वाला फिर धारम है ता फिर धर्ती ता धारम दे सारे टिकी होई है और ओ धारम पैदा होया प्रभूदी दया दे सद के प्रभूदी रहमत दे सद के तो इस गलनों सपष्ट कर दे होई सत्गुरु पाथश्या जी कंदे ने कि इस धर्ती ते जड़ी धर्म दे सारे टिकी होई है इस धर्ती ते जी जात रंगां के ना इस धर्ती ते अनेक जीव अनेक रंगां दे अनेक जाती दे अनेक नामां दे पता नहीं कितने सारे जीव ने जिना दे वक वक रंग ने वक वक नाव ने वक वक किसम दे शरीर ने इस सारे दे सारे इस तर्टी ते परमात्मा ने पैदा की ते ने जी जात रंगां के नाउ सबना लिखिया वुडी कलाम वोडी केंदे ने वगदी होई कलाम प्रभू दे हुकम दे विच्च इसारे दे सारे चल रहे ने सारे दे सारे हुन इतनी खलकत है इतने जीवने साहईब जी केंदे ने जेकर कोई मनुख कैद वे के मैं इना दे गिनती करा किस तरह करेगा क्योंकि जेकर किसे दी गिनती करनी होवे किसे दा अंदाजा लेना होवे तकेंदे ने तिन सूत्र ने माप तोल गिनती जेकर किसे दा अंदाजा लेना होवे किस तरह लवोगे माप के तोल के जा फिर गिनती करके सत्गुरु जी कंदे ने परमातमादी बनाई होई जड़ी स्रिष्टी है एहे लेखा लिख जाने कोई काउन है जड़ाइदा लिखा लिख सकदा है कि धर्ती ते कितने जीव हन, कितने नाम हन, कितने रंगने, कितने रूपने, कितने रेखने काउन लिख सकदा है जेकर कोई कैद वे कि मैं लिखल मांगा साहिब जी केंद ने लेखा लिखिया केता हुए कितना बड़ा हुएगा लेखा कितना बड़ा हुएगा कहने लगे लेखा इतना बड़ा हुएगा कि कागद भी मुख जानगे शाही मुख जावेगी लिखन वाला भी मुख जावेगा पर करते दी जिरी किर्त है ओहाले तक भी समझ नहीं आवेगी क्यों? क्योंकि केता तान सुवाले ओ रूप परमातमादी विचे कितनी ताकत है अगन विचे कितनी ताकत है हवा विचे कितनी ताकत है दर्या विच कितनी ताकत है कंदे ने जे ओही हवा अपना रूप बदल दी है तो वड़ी तो वड़ी दर्खत वी जमीत देख देंदी है जे कर ओही लहर अपना रूप बदल दी है ते विशाल भवन वी जमीत देख देने तो कितनी ताकत है कितनी ताकत है, अगन विच कितनी ताकत है, साहिब जी कहन देने, कि केता तान, सुवालियो रूप, परमातमा दी सुन्दरता, परमातमा दा रूप, कहन देने, वखवख किसम दे रूप ने, वखवख किसम दिया सुन्दरतामा ने, कितने किसम दे पंची ने, वखवख किसम जीव ने मनुख कितना कुछ लिख सकता है, कितना कुछ, तो साहिब जी कहने ने, केता तान सुवालियो रूप, केती दात जाने काउन कूत, परमातमा दिजडी दात है, वो कितनी वड़ी है, कितनी वड़ी, मनुख ठक जान्दा है, अखां ठक जान्दियाने, पर जगत दे रूप कदे मुकदे नहीं, कदे मुकदे नहीं, मनुखदे दंद तुट जान्दे नहीं, पर पदारत कदे मुकदे नहीं, मनुखदे कर्ण बैरे हो जान्दे नहीं, पर नाद कदे मुकिया नहीं, मनुखद शरीर कमजोर हो गिया, पर पदारत उसे तरह मावजूद ने दाता मावजूद ने मनुक ठक जानदा है, पर दाता मा नहीं धक देए सत्गुरु जी केंदेने केती दात जाने काउन कूत केंदेन अंदाजा तक्मीना काउन जान सकता है क्योंकि परमात्मा जेकर कोई प्रापत करे परमात्मा जी कर किसे दे पकड़ विचा जावे के अंदेने फिर जिटा पकड़ विचा गया वो पूजा दे काबिल नहीं है फिर जिटा पकड़ विचा गया वो पूजा दे काबिल नहीं है वो ता असीम है वो सीवित नहीं है असीम है वो अगोचर है जो के मनुक दी इंद्रियां दी पकड़तों भी बहुत दूर है ते फिर साहिब जी कंदे ने के उस परमातमा तो जिस परमातमा दा रूप, रंग, सुन्दर ता वकरी वकरी है ते उसने स्रिष्टी नो किस तरा बढ़ाया आप जी कंदे ने कीता पसाओ, एको कवाओ हुन इस पंक्ती दिनाओ सारे दे सारे रहबर पुरश एक मत हन किस तरा जगतगुर बाबा केंदे ने के परमातमा ने पसारा कीता कीता पसाओ, एको कवाओ इसलाम धर्म केंदा है कि परमातमा ने जदों कुन उचारन कीता शबत उचारन कीता कुन खलकत बन गई इसाई धरम कहनदा है परमातमा ने लोगोस शबत उचारन कीता खलकत बन गई जैन धरम कहनदा है कि ओवंकार दा उचारन वेया ते खलकत बन गई वैदिक रिशी केंदे ने परमात्मा ने आमद उचारन कीता ते खलकत बन गई ते धन गुरु नानग साहब जी केंदे ने ने कीता पसाओ एको कवाओ तिसते होएं लख दरियाओ ते जितने भी रेहबरी पुरिशनें सायां दे एकोई मतनें के धरती किस्तरां बनी है कुधत किस्तरां बनी है बस प्रभू ने किया होजा बन गया सब कुछ एको हुकम दे नाड, कीता पसाओ, एको कवाओ, हुन कवाओ शबद हुकम, ते बनिया की कहन देने, तिस्ते होएं लख दरियाओ, कितने दरिया बन गए जीवाँ दे, कितने दरिया बन गए पंचियाँ दे, कितने दरिया बन गए पश्वाँ दे, कितने दरिया बन गए मनु लख दरियाओ, धन गुरुनानक सहब जी केंदेने, हे प्रभू, कुदरत कवन, एथे कुदरत जो शवद है, तते नों स्यारी लगी होई है, कुदरत, इसना भाव होन्दा है, ताकत, कुदरत कवन, हे प्रभू, मेरे विचे किते इतनी ताकत, कि मैं तेरी विचार करां, ते ते बलिहार नहीं जा सकता, एक दफा भी, कुदरत कमन कहां वीचार, वार्या ना जामा, एक वार, फिर अगाँ चल के की कंदेने, अखीरली पंगती कहके, कथा दी में समापती वाला हुना, कंदेने, जो तुद भाव है, साही भालीगा, हे प्रभू, जो तैनू चंगा पी लगदा है, वो मैंनों भी चंगा लग रही है, जो तैनू भारिया है, वो मैंनों भी भारिया है, जो तेरी मर्दी है, वो ही मेरी मर्दी है, मैं तेरी मर्दी तुम बार कदे नहीं जावाँगा, इस नों कहने देने, समर्पित जीवन, क्यों, क्योंकि तुम सदा, सलामत, निरंकार तूँ अजवी आएं तूँ कल भी सी तूँ आउनों वाड़े कल विच भी होवेंगा फिर तैनों मेरी नमस्कार है मेरा सिजदा है मेरी डंडाओ बंदना है तो सौलवी पौड़ी इसम पूरन होई बाकी तिन पौड़ियां जिनादे विच भी एक पौड़ी वार वार एक शबद वार वार रिपीड कीता है जो तुद भावैसाई बलीकार तो सदां सलामत निरंकार ओदी विचार सवेरे करांगे गुरु साहिब जी किर्पा करन अब जी नुसार यानों एही प्रेम बक्षिश करन पुला चुकांदी खिमा वाही गुरु जी का खालसा व